नमस्कार, आप देख रहे हैं हरियाणा की चुनावी बिसात। इस समय हम मौजूद हैं रेवाड़ी के रेजांगला_पार्क में। हम चुनाव के विषय में बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे इस रेजांगला_पार्क और उसके इतिहास के विषय में। हमारे साथ दो नवयुवक हैं जो यहीं के रहने वाले हैं रेवाड़ी के। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि रेजांगला_पार्क का इतिहास क्या है और इसका जो ये पार्क यहाँ बना इससे इस पूरे क्षेत्र का जुड़ाव किस तरह से है। आ, मेरे बगल में है दिव्यांशु जी आ, और राहुल जी। राहुल जी पत्रकारिता के छात्र हैं, आप एमबीए के छात्र हैं। आप दोनों का स्वागत है। पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि इस पार्क के, इस जो रेजांगला_पार्क है इसकी हिस्ट्री क्या है, अगर आप कुछ बताएं।
देखिए, रेजांगला_पार्क की हिस्ट्री जो है वो बहुत एक ताकतवर हिस्ट्री इसके पीछे जुड़ी हुई है कि उन्नीस सौ बासठ में जब चाइनीज़ फोर्सेस ने इंडिया पे अटैक किया था तो लद्दाख में एक चुशूल वैली करके एक जगह है, तो वहाँ पे एक रेजांगला टॉप है, एक माउंटेन का नाम है, वहाँ पे जो कुमाऊं रेजिमेंट थी इंडियन आर्मी की वो वहाँ पे तैनात थे। तो उसमें जो है ज़्यादातर जो सैनिक है वो अहिरवाल बेल्ट से थे। लगभग 120 लोगों की एक कंपनी थी ये, जिसमें से जो है ना सारे जो सैनिक हैं वो यादव थे, जो यहाँ के अपने रेवाड़ी का जो बेल्ट अहिरवाल जिस क्षेत्र को कहा जाता है उसके ऊपर जो है लगभग 1300 चाइनीज़ सैनिकों ने जो है अटैक किया था। और उस अटैक के अंदर मतलब डॉक्यूमेंटेड चीज़ें भी हैं कि लास्ट तक वो अटैक चला था कि हाथों से जो लड़ाई हुई थी, हथियार जो है दोनों तरफ के ख़त्म हो गए थे और हमारे 120 जवानों ने इतना डटकर जो है उनका मुकाबला किया था कि 1300 सैनिकों के हथियार वो जो गोला बारूद है वो ख़त्म हो गया। उसके बाद वो हाथों से एक दूसरे से लड़े और उनको जो है आगे नहीं आने दिया जब तक वो लोग जिंदा रहे। और 120 सैनिकों में से 114 सैनिक जो है वो शहीद हो गए थे। और उन 114 सैनिकों का नाम जो है ये जो जो शिलापट लगी है आप इसके ऊपर देख सकते हैं, हर जो सैनिक शहीद हुआ उसका नाम इसमें है। मेजर शैतान सिंह एक जो थे जिनको परमवीर चक्र दिया गया मरणोपरांत, वो इस कंपनी को लीड कर रहे थे। तो वहाँ से इस रेजांगला_पार्क की हिस्ट्री आती है सारी।
आ, इसमें कुछ और आप जोड़ना चाहें?
छप्पन साल पहले हमारे मतलब देश के शहीदों ने अहीर जा अहीर अहीरवाल के क्षेत्र के लोगों ने इसको मतलब हमारे 120 सैनिकों ने हमारे युद्ध में अपनी जान गंवाई थी, उसके बदले ये बनवाया गया हमारे कांग्रेस के टाइम में बना था ये रेजांगला_पार्क। इसका उद्घाटन श्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने किया था।
अच्छा, हुड्डा साहब ने किया था।
हुड्डा साहब ने किया था।
आ, अभी कितने साल पहले ये बना है इसके विषय?
फिफ्टी सिक्स ईयर एगो
नहीं नहीं, ये आ, पार्क कब से अस्तित्व में?
ये 2008 में इस पार्क का निर्माण किया गया था।
2008 से।
2008।
जी।
आ, तो मतलब सरकार जो थी, मैं देख रहा हूँ एक वार म्यूजियम भी है। वार म्यूजियम आप लोगों ने, क्योंकि आप लोकल हैं, देखा है कभी खुलते वक्त या इस तरह से?
हाँ हाँ। नहीं नहीं, वो कभी कभी खुलता है, मतलब कोई मतलब मेन पर्सन आता है तब खुलता है, नहीं तो बाहर म्यूजियम बंद ही रहता है यहाँ पे।
अच्छा, स्पेशल इवेंट पे खुलता है।
हाँ, सब पे खुलता है।
आ, कोई टिकट वगैरह, क्योंकि ये पार्क है तो इसके रख रखाव के लिए, सुरक्षा के लिए ऐसा कुछ?
देखिए, जो सैनिक बोर्ड है और जो पार्क की जो समिति है और जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है वही इसको मैनेज करते हैं, लेकिन इसको एक जो इसकी इतनी अच्छी लेगेसी है इसके साथ उस तरह से इसको उतना जो है ना स्पेस नहीं मिला है, क्योंकि ये वॉर म्यूजियम में देखिए इतनी अच्छी चीज़ है, अगर लोग यहाँ आएंगे रेजांगला के बारे में जानेंगे तो उन्हें पता चलेगा इसके पीछे की हिस्ट्री, लेकिन ये बंद पड़ा रहता है तो कहीं ना कहीं जो है प्रशासन की इसमें ढील दिखाई देती है।
आप थोड़ा और बताएं, जैसे साफ़ सफाई किस तरह से है, इस पार्क की रख रखाव किस तरह से है, क्योंकि एक बहुत ऐतिहासिक जगह है अगर हम इस हरियाणा की बात करें, और जिस जगह हम खड़े हैं हरियाणा के जब बना है जब से उसके बाद से सबसे ज़्यादा अगर शहादत हरियाणा के किसी एक क्षेत्र से हुआ है, सैनिकों ने शहादत दी है देश के लिए, तो इसी रेवाड़ी और कोसली विधानसभा के लोगों ने दी। रख रखाव किस तरह से है इसका?
मतलब यहाँ पे मतलब कुछ माली लगाए हुए हैं, मतलब इसका काम तो अच्छा चलता है, इसमें सफाई सफाई तो अच्छी रहती है, इसका मतलब देख रेख का भी काम अच्छा है। बस एक ही प्रॉब्लम है, यहाँ म्यूजियम नहीं खुलता। उसे म्यूजियम की टिकट फ्री है, यहाँ पे लोगों को कोई पैसे चार्ज नहीं किए जाते म्यूजियम देखने के लिए। पर ये है यहाँ पे साफ़ सफाई भी अच्छा है, सब उसे कार्यक्रम यहाँ का अच्छा है वैसे।
कभी जैसे जानने की कोशिश की कारण क्या है वार म्यूजियम ना खुलने का, कुछ कारण, कोई तर्क, जो जो अथॉरिटी होगी उसने कुछ ना कुछ कारण कारण रखा होगा कुछ ऐसा।
नहीं, ऐसा तो हमने कभी जानने की कोशिश नहीं की क्या रीज़न है इसके पीछे, उनका कुछ रीज़न है वो हमें नहीं पता।
अच्छा, अ, ये जो पूरा बेल्ट है अहिरवार का, ये इस सारे लोगों ने मतलब ये सिर्फ सरकार की पहल थी या इसके पहले भी ये पार्क अस्तित्व में था?
देखिए, सरकार ने पहल करके इस पार्क का निर्माण किया, क्योंकि जो फंडिंग है वो तो सरकार से ही आएगी, लेकिन इस चीज़ के पीछे लोगों का कहीं ना कहीं ये जोर ज़रूर था कि इतनी बड़ी शहादत हमारे क्षेत्र से जो है हमारे क्षेत्र के वीरों ने दी है, तो क्यों ना हम कुछ ऐसा यादगार उनके लिए बनाएं। तो इसके लिए जो है जो भरपूर जो जोर है, जो मांग है, वो जो है जनरल पब्लिक में से थी, एक जो है अटैचमेंट लोगों का इससे है।
युवा कितने प्रभावित होते हैं, क्योंकि सेना में बड़ी संख्या में युवा हरियाणा और पंजाब के हैं, तो कितना लग प्रभावित होते हैं, कितना कोई ऐसा कार्यक्रम जो होता हो वार्षिक तौर पर यहाँ बड़ा कार्यक्रम जिसमें लोग आते हैं और युवाओं को केंद्रित होता हो ऐसा कुछ?
देखिए, इसमें वैसे तो गवर्नमेंट या फिर जो भी सोशल जो एनजीओज़ वगैरह हैं या जिस तरह के भी कार्यक्रम होते हैं वो जो है रेवाड़ी के लगभग इसी पार्क में होते हैं। जैसे राहगिरी का जो एक कार्यक्रम था वो जो गवर्नमेंट ने करवाया था वो भी इसी पार्क में हुआ था अभी कुछ दिन पहले। एक रेजांगला जो है ना मतलब शहीद दिवस का भी एक मनाया जाता है, वो भी मतलब इसी पे फोकस करके मनाया जाता है, वहाँ पे लोगों की गैदरिंग अच्छी होती है। दूसरा क्या है कि इस पार्क का एनवायरनमेंट बहुत अच्छा है, अगर आप ऑल ओवर रेवाड़ी देखेंगे तो सबसे अच्छा पार्क शहर का यही है और यहाँ जो है लोग काफ़ी संख्या में सुबह आपको दिखेंगे, जो व्यायाम वगैरह जो लोग रोज़ आते हैं वो यहाँ बहुत आते हैं।
आ, कोई आना चाहे बाहर से तो कैसे आए, शहर में एंटर किया तो फिर कैसे आए, यहाँ तक कैसे पहुँचेगा?
यहाँ से आने के लिए डायरेक्ट मतलब बस स्टैंड से हमें ऑटो भी मिल जाता है आने के लिए, और बारह के बाईपास पे पड़ता है ये। वैसे तो कोई शहर से आना चाहे तो बाईपास के थ्रू भी आ सकता है यहाँ पे।
क्या कि जगह क्या बताएगा वो?
मतलब पायलट चौक के पास रेजांगला_पार्क, मतलब किसी को भी पता होगा, छोटे छोटे बच्चों को भी पता होगा कि रेजांगला_पार्क कहाँ पे है।
अच्छा, रेजांगला_पार्क।
हम्म।
तो ये रेजांगला_पार्क और इसका इतिहास है।
जब चुनाव में घूमते हैं तो थोड़ा आसपास की चीज़ों को जब खंगालते हैं तो इस तरह के इतिहास का पता चलता है। ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है चुनाव से, क्योंकि इतिहास पे ही हम टिके हुए हैं और इतिहास की बुनियादों पर टिके हैं। उन्नीस सौ बासठ का वह युद्ध था। बीबीसी की एक डॉक्यूमेंट्री बनी है, आप उसको देखिए रेजांगला_पार्क पर, तो बेहतर समझ पाएंगे इस पार्क का इतिहास। और जो शहादत दिया था उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में, चाइना के साथ जो युद्ध हुआ था उसमें बहुत सी संख्या में हमारे सैनिकों ने शहादत दी थी, जिसके बाद हमारी सीमाएं सुरक्षित रही। तो रेजांगला_पार्क और उन पर जो इस अहिरवार बेल्ट, जब मैं बेल्ट की बात कर रहा हूँ तो हरियाणा भी कई टुकड़ों में बटा है, मेवात है, अहिरवार है, जाट लैंड, नॉन जाट लैंड, इस तरह के कई है, डेरा का प्रभाव जहाँ है, तो इस तरह के कई लैंड में बटा है। तो दो तीन जिले, अहिरवार को थोड़ा सा एक बार क्लियर कर देंगे कौन कौन से जिले आते हैं।
देखिए, अहीरवाल जो मेन जो स्टार्ट होता है, अहीरवाल जहाँ पे मेजोरिटी में है, जो बेल्ट है, गुड़गांव जिला एक अहीरवाल में है, एक रेवाड़ी है, एक महेंद्रगढ़ है, एक जो है राजस्थान का अलवर डिस्ट्रिक्ट है, वो वहाँ भी वो अहीरवाल मेजोरिटी है, लेकिन वो हरियाणा से बाहर पड़ता है। तो ये हरियाणा बेल्ट जो है अहीरवाल बेल्ट कही जाती है हरियाणा में।
तो ये तीन चार ज़िले जो हरियाणा में है, एक राजस्थान में है अलवर, तो ये चार ज़िले अहिरवार बेल्ट में आते हैं। और ये कम से एक तरह से प्रेरणा का भी काम है। तो जो सरकार तत्कालीन तत्कालीन सरकार थी, उन्होंने एक अच्छी पहल की है। जो मैंने व्यक्तिगत तौर पर देखा, ठीक है, व्यवस्थित अमूमन शहरों में जितना मैं देखता हूँ बहुत पैसे खर्च होते हैं, उसके बावजूद भी पार्क इतने व्यवस्थित नहीं रहते हैं। पर वार म्यूज़ियम खुलना चाहिए, क्योंकि वो भी उसमें भी कुछ ना कुछ ऐसा होगा। म्यूज़ियम है तो स्वाभाविक है कोई ऐसी चीज़ जुड़ी होगी, पर क्यों नहीं अब इसकी पहल आप ही लोगों को करनी होगी। फिलहाल आप देख रहे हैं हरियाणा की चुनावी बिसात, और रेजांगला_पार्क ज़रूर सर्च करिए, क्योंकि इतिहास से जुड़ा है और सीमाएं अगर सुरक्षित हैं चाइना वाली तो कहीं ना कहीं वीर शहाद जो शहादत दी गई है उसके कारण है। नमस्कार।